हेलो एवरीवन, आज हम लोग khortha lok katha dhanek dhadhaini से जितने भी इम्पोर्टेंट QUESTIONS बन सकते हैं सभी QUESTIONS को यहाँ पर वन लाइनर फॉर्म में कवर करेंगे। और इससे पहले मैं आपको saat Bhai ek bahin जो लोक कथा है उसके इम्पोर्टेंट QUESTIONS को कराई हूँ, तो जिस किसी ने भी उस क्लास को नहीं किया है आप लोग कर लेंगे। और चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आंसर को करने से पहले ना हम लोग ये जो dhanek dhadhaini lok katha है इसकी समरी को देख लेते हैं, ठीक है। अगर आप कंप्लीट स्टोरी को नहीं देखे हैं ना तो यूट्यूब में सर्च कर लेंगे dhanek dhadhaini, तो बहुत सारा आपको वीडियो मिल जाएगा। आप वहाँ से भी इस स्टोरी को, आप इस लोक कथा को आप वहाँ से कंप्लीट कर सकते हैं और आप यहाँ से प्रैक्टिस कर लेंगे। ओके, तो चलिए फिर समझते हैं समरी इसका। धनेक का मतलब क्या होता है, यहाँ पर देखिए धनेक मीन धन होता है और धधैनी का मतलब क्या होता है, इतरना या फिर घमंड होता है। तो समरी हम लोग देख रहे हैं तो जल्दी कवर करने की कोशिश करेंगे और हम लोग क्वेश्चन आंसर को करेंगे। तो समझ में आ गया धने का मतलब क्या होता है, धन होता है, और धधैनी का मतलब क्या होता है कि इतरना यानी कि घमंड होता है। तो इस लोक कथा में जो मेन कैरेक्टर है वो कौन-कौन से हैं, एक चमटू है, बंदर है और चमटू की बूढ़ी माँ है। तो ये मेन कैरेक्टर, तीन कैरेक्टर हैं इस लोक कथा में, और चमटू की वाइफ है वो बाद में आती है। तो स्टोरी को समझते हैं। तो एक गांव था, उसमें एक बूढ़ी रहती थी और उसका एक इकलौता बेटा था। तो जैसे तैसे वो अपना गुजारा करते थे, साग माड़ खा के, यानी कि रूखा सूखा वो लोग खा के अपने अपनी जीवन को वो व्यतीत करते थे। एक दिन क्या हुआ, चमटू की जो माँ है, बूढ़ी माँ है, वो चमटू को रूप, रूपाक एगो टका यानी कि जो चांदी का सिक्का होता है, सिल्वर कॉइन होता है, वो देती है और बोलती है कि जाओ हाट व्यापार करने के लिए, ठीक है। हाट आप लोग यहाँ पर ध्यान देंगे, हाट मतलब बाजार जाओ व्यापार करने के लिए बोलती है। तो चमटू हाट गया, हाट जाता है तो वो बहुत सारा दुकान में वो घूमता है, लेकिन ना उसको को, मतलब कुछ भी चीज़ उसको पसंद नहीं आता है। तो फिर वो शाम में जब वो घर रिटर्न जाता है तब उसको एक बंदर दिखता है और वो उसी बंदर को खरीद लेता है और बंदर को लेकर के वो घर जाता है। तो जैसे ही घर जाता है, चमटू की माँ देखती है कि बंदर लेकर के आया है, तो वो उसे बहुत खरी खोटी सुनाती है, उसको डांटती है। कुलंगार, देखिए ये जो टर्म है ना कुछ कुछ khortha language में, उसको एज it is मैं यहाँ पर ली हूँ, तो अगर क्वेश्चन इससे बनेगा तो आप तुरंत कर सकते हैं। कुलंगार वो बोलती है, खरी खोटी भी सुनाती है। कुलंगार का मतलब क्या होता है, कुल को नाश करने वाला, उसको हम कुलंगार बोलते हैं, ठीक है।
आगे यहाँ पर देखिए, ये सब सुन के मतलब बहुत उसको सुनाती है, क्योंकि क्योंकि वो दिन भर थका हरा थक के आया हुआ है घर, फिर वो उसकी माँ जो है वो सुना रही है, तो चमटू उदास हो जाता है और रोने जैसा उसका फेस भी बन जाता है। तब बंदर जो है ना उसकी माँ के पास जाता है और बोलता है कि तुम चमटू को मत डांटो, हम जो है ना बहुत सारा तुमको सोना चांदी ला करके देंगे, ऐसे वो बंदर उसको कहता है, जिससे वो जो चमटू है ना वो खरीद के लाया रहता है। तो बंदर दूसरा दिन दूसरा दिन ठीक है, राजा के महल वो जाता है, वहाँ से क्या क्या लेके आता है, सोना चांदी मूंगा मोती। तो इसको आप लोग ये क्वेश्चन में भी आएगा, तो इसको एज it is आपको याद कर लेना है कि वो राजा के महल से क्या लेकर के आता है, तो सोना चांदी और मूंगा मोती लेकर के आता है, ठीक है। तो वो ना अमीर हो जाता है, जो चमटू है ना वो बहुत अमीर हो जाता है और चमटू की माँ भी जो है ना खुश हो जाती है, क्योंकि इतना सारा धन दौलत ला करके बंदर दे रहा है, तो वो लोग ऑब्वियस से अमीर हो जाएगा। तो चमटू क्या राजा बन जाता है। तो किसके मदद से वो राजा बनता है, तो बंदर के मदद से चमटू राजा बनता है। और चमटू के घर में दूधे बान यानी कि दूध की धारा बहने लगती है। चमटू के पास पहले क्या था, पुआल का झोपड़ी हुआ करता था, अब उसके पास बड़ी बड़ी महलें बन गई हैं। ये स्टोरी आप लोग पढ़िएगा तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए आगे, बूढ़ी जो है ना बंदर के लिए क्या बनाती है, एगो रूपा खाटी यानी कि चांदी का खाट बनाती है, क्योंकि वो इतना धन दौलत दे रहा है तो उस खुशी में बूढ़ी क्या करती है, चांदी का खाट बनाती है और उसको प्यार दुलार से खिलाने पिलाने लगती है और बंदर का पैर वैर भी मालिश करती है। पहले तो बंदर को पसंद नहीं कर रही थी और चमटू को भी वो डांट रही थी कि क्या लेकर तुम आया है, तो अब वो धन दौलत दे रहा है तो उसको पैर वैर मालिश किया जा रहा है। कुछ दिन बाद बंदर जो है ना ये सोचता है कि चमटू की शादी कर दी जाएगी, तो चमटू की एक राजकुमारी से बंदर क्या कराता है, शादी करा देता है। शादी जब हो जाती है उसके बाद सब अपने अपने में बिजी रहने लगते हैं। बंदर को कोई उतना पूछता नहीं है, जैसे कि पहले पूछता था वैसे बंदर को कोई भी नहीं पूछता है, ठीक है। बंदर ने बूढ़ी को बुलाया, लास्ट में बुलाता है ये क्या, बंदर एक दिन क्या करता है, बूढ़ी को बुलाता है, उसको इतना ध्यान नहीं दिया जा रहा है ना, तो एक दिन वो सोचता है कि बूढ़ी को बुलाया जाए, तो बुलाता है, अगर हम मर जाएंगे तो क्या करेगी, ये क्वेश्चन है बंदर का। तो बूढ़ी बोलती है कि हम रोएंगे और तुमको चांदी की लकड़ी से जलाएंगे। तो ये सब वो बहुत ही बड़े ही प्यार से बोलती है। दूसरा दिन क्या होता है, बंदर ना नाटक करता है, नाटक वहाँ पर आपको टाटक दिखेगा, ये khortha language में है। तो नाटक करता है किसका, मरने का वो नाटक करता है। तो बुढ़िया सोचती है कि बंदर तो मर गया है, उसको उलट पुलट के वो देखती है कि ये मर गया है। तो वो क्या करती है, चमटू को बुलाती है। चमटू को बुला के क्या बोलती है कि पुआल डोराएं बांधे, यानी कि पुआल का जो डोरी है ना उससे बांध के उससे बांधो इसको और खेत तरफ फेंक दो, वरना ये बहुत महकेगा। वो ऐसे बुढ़िया बोलती है। तो बंदर मन ही मन में सोचता है कि ये तो बहुत बोल रही थी कि हम रोएंगे, चंदन की लकड़ी में जलाएंगे, तो ऐसा उसके साथ कुछ भी नहीं हुआ। बाद में क्या होता है, वो उसको खेत में घसीट के ले जाता है। फिर जैसे तैसे बंदर उठता है, वो शाम हो गई होती है, तो बंदर एगो तितकी यानी कि माचिस की तिल्ली लेके चमटू के घर में वो आग लगा देता है, जिससे सभी वो मर जाते हैं। तो आग लगा देता है ना, उस वजह से सभी क्या हो जाते हैं, मर जाते हैं और बंदर दूसरा देश चला जाता है। ये स्टोरी है। क्वेश्चंस यहाँ पर देखिए, धनेक धधइनि के क्वेश्चंस। तो धनेक धधइनि लोक कथा में धधइनि के, के माने हते, यानी कि धधइनि जो है ना, इसका मतलब क्या होगा? तो इसका मतलब क्या होगा, मैं स्टार्टिंग में ही बताई थी, उसका मतलब होता है घमंड होता है। ओके, नेक्स्ट है सेकंड नंबर क्वेश्चन, धनेक धधइनि लोक कथा कौन किताबें इंजराइल है, कौन सी बुक में ये प्रकाशित है? तो ये khortha lok sahitya में प्रकाशित है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, धनेक धधइनि लोक कथा के संकलन करले है, यानी कि संकलनकर्ता कौन है? देखिए shanti Bharat आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, और इससे पहले मैं saat Bhai ek bahin Lok Katha के भी क्वेश्चंस कराई हूँ, तो उसके भी संकलनकर्ता कौन है, यही shanti Bharat है। और उस लेक्चर में मैं आपको बताई हूँ कि इसके माता-पिता कौन है और इसका जन्म कब हुआ था। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, बूढ़ी के बेटा की है, यानी कि जो बूढ़ी थी उसका बेटा कौन था, तो ये चमटू था। कैरेक्टर को हम लोग देखे थे, चमटू था, बूढ़ी थी और एक बंदर, तीन कैरे-, मेन कैरेक्टर हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, बूढ़ी चमटू के की देल हल थी। बूढ़ी जो है चमटू को क्या दी थी, एक क्या दी थी, रूपा, रूपाक टका यानी कि सिल्वर कॉइन वो दी थी। नेक्स्ट है सिक्स नंबर, रूपाक टका लेके चमटू कहाँ गेल हत। सिल्वर कॉइन लेकर के चमटू कहाँ गया था, तो हाट यानी कि बाजार गया था। आपको ये हाट दिखेगा, अगर क्वेश्चन आएगा भी ना तो ये हाट दिखेगा, बाजार आपको वहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। तो वो कहाँ गया था, हाट गया था। क्वेश्चन नंबर सेवन है, चमटू हाट से कौन चीज़ किनले रहत, हाट से वो कौन सी चीज़ खरीदा, तो आप सभी को पता ही है वो क्या लेकर आया था, बंदर लेकर आया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट है, माय चमटू के नाय धमकाही, ठीक है ये स्टेटमेंट है, हमें खूब सोना रूपा लाइन देबो, ई कथन केकर है, यानी कि ये जो कथन है वो किसका है, तो ये बंदर का है। जब चमटू को बूढ़ी डांटती है, उसकी मम्मी, उसकी माँ डांटती है, तब ये बंदर ऐसे बोलता है उनके पास जा कर के। नेक्स्ट है, बांदर कहाँ से सोना रूपा लाइन के बूढ़ी के देल हत, बंदर कहाँ से सोना रूपा ला करके बूढ़ी को देता था, तो वो राजा के महल से ला करके देता था, जिससे कि वो लोग अमीर बन गए थे।
बांदर बूढ़ी के कौन कौन चीज, चीज को ही जिनिस बोलते हैं, लाइन के दे हत। तो ये चीज़ मैं आपको वहाँ पर भी बताई थी, समरी बता रही थी। तो सोना चांदी मूंगा मोती, इसको आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 11, धनेक धधइनि लोक कथा में बुढ़िया और ओकर बेटा केकर प्रतापे अमीर बनल हत। कहने का मतलब है कि धनेक धधइनि जो लोक कथा है इसमें बुढ़िया और चमटू किसके मदद से अमीर बना था? तो बंदर के मदद से। वो राजा का महल जाता था और वहाँ से सोना चांदी मूंगा मोती लेकर के आता था। क्वेश्चन नंबर 12 है, केकर लाखे कारोबार चले लागला, मतलब किसका लाखों का कारोबार चलने लगा? तो ये चमटू का लाखों का कारोबार चलने लगा था। क्वेश्चन नंबर 13 है, बंदर सोना रूपा और मूंगा मोती कहाँ से आनल हत, हल आनल हत, ठीक है। तो बंदर जो है सोना रूपा मूंगा मोती कहाँ से लाता था? राजा के ये महल से लाता था। क्वेश्चन नंबर 14 है, केकर घार पोवार के रहत बादे बोड़ बोड़ गढ़ गुड़ा तैयार हो गेल। तो क्वेश्चन यहाँ पर क्या कहना चाह रहा है कि किसका घर पहले पुआल का था, बाद में बड़े बड़े घर में वो तैयार हो गया। तो वो किसका घर था? चमटू का घर, ठीक है। वो उसका घर पहले क्या घर था? पुआल का हुआ करता था। क्वेश्चन नंबर 15 है, गाँव के लोग केकर घर मुनिस खटे हामागोड़ी दिए लागला? तो वो चमटू के घर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 है, रसे रंगे डूबल सांड नियर के घूर लागल हलई? तो ये कौन ऐसे घूमता था? चमटू घूमता था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 17, पुरोहित गुलैन केकर घर पूजा पाठे करे खातिर नाका दौड़ी करे लागला? तो ये किसके घर? चमटू घर। क्वेश्चन नंबर 18 है, बांदर खातिर एगो रूपा खाटी के बनाई देले हलई? मतलब बंदर के लिए रूपा का जो चांदी का खाट होता है वो कौन बनाई थी? चमटुक माई या फिर बूढ़ी? ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम, हम लोगों को देखना होगा। क्वेश्चन नंबर 19 है, बूढ़ी केकर खातिर रूपा खाट बनाए दिलाई रही? तो ये किसके लिए वो रूपा का खाट बनाई थी? चांदी का, वो बंदर के लिए, ठीक है। किसी भी तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है, स्टोरी याद रहेगा ना आपको तो आप इजीली कर सकते हैं, उतना भी टफ नहीं है। जो lok-sahitya वाला पोर्शन है ना ये बहुत ही इजी है, आप स्टोरी माइंड में फिट रखिए, क्वेश्चन आंसर खुद ब खुद हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 15 है, अच्छा क्वेश्चन नंबर 15 है, चमटुक ब्याह केकर प्रतापे ठीक भेल हलई? मतलब किसके मदद से चमटू का, चमटू की शादी होती है? तो बांदरे प्रतापे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, बांदर चमटुक खातिर कन्याएं देखे कहाँ गयल हत? मतलब दुल्हन देखने के लिए बंदर कहाँ गया था? तो वो दोसर देश से, यानी कि दूसरा देश वो गया था।
22 नंबर क्वेश्चन है, बूढ़ी बांदर के कौन लकड़ी में पोड़ावे के बात करे ही। बूढ़ी बहुत प्यार से बोलती, बोली थी उसको कि तुम जब मर जाएगा तो तुमको चंदन की लकड़ी से जलाएंगे, तो ये चंदन की लकड़ी से वो कहती है। नेक्स्ट है 23 नंबर, बांदर कौन चीज़ के टाटक नाट, टाटक मतलब नाटक कर ले हत, वो किस चीज़ का नाटक किया था? तो ये मरने का, मोरेक नाटक, ठीक है, यानी कि मरने का वो नाटक किया था। 24 नंबर क्वेश्चन है, हाँ बेटा ऐसन आओ खाओ काहे बोके है तोय, मोरले हमें खूबे कांदबो आर तोरा चंदन काठे पोड़ाइबो, ठीक है। ये केकर कथन है, ये किसका कथन है और किसके लिए ये कहा गया है, कहा गया था, ठीक है। तो ये जब बुढ़िया को बुला के बोलता है ना कि हम मर जाएंगे तो तुम क्या करेगी, तब ये वाला बात वो बुढ़िया बहुत ही प्रेम प्यार से वो बोली थी। तो ये किसने कहा था ऐसा? तो बुढ़िया ने कहा था, यानी कि बुढ़िया स्टेटमेंट, बुढ़िया का स्टेटमेंट है, कथन है। और किसके लिए वो बोली थी? वो बंदर के लिए, बांदर के। नेक्स्ट है 25 नंबर क्वेश्चन, बांदर केकर घरे तितकी लैके आइक, यानी कि तितकी यानी कि तिल्ली लेके आइक लगाई दे हती, आइक का मतलब आग, ठीक है। वो किसका घर में? चमटू का घर में। नेक्स्ट है 26 नंबर क्वेश्चन, बांदर मोरे टाटक नाटक करे बादे बूढ़ी बांदर के कहाँ फेंके के बाद चमटू से करे ही। देखो नाटक वो किया, उसके बाद बूढ़ी कहाँ पर उसको फेंकने की बात की, तो वो कहाँ पर खेत ले जा कर के फेंक दो वरना ये बहुत महकेगा, ऐसे वो चमटू की माँ बोली थी। क्वेश्चन नंबर 27 है, बूढ़ी के घर वाला कैसे मर गेल हत? जो बूढ़ी के घर वाले थे सभी कैसे मर गए? तो वो जर के यानी कि जल के वो लोग मर गए। क्वेश्चन नंबर 28 है, चमटू गढ़े यानी कि घर, घर में आइक यानी कि आग के लगाई दिलाई, कौन आग लगाया चमटू के घर में? तो वो कौन था? बंदर यानी कि बांदर। नेक्स्ट है 29 नंबर क्वेश्चन, चमटू के हलई, चमटू कौन था? हम लोगों ने समरी को भी देखा, क्वेश्चंस भी करे, तो चमटू कौन था यहाँ पर? बुढ़िया का बेटा और राजा का दामाद, ऐसे भी ऑप्शन में आ सकता है। देखो एक ऑप्शन में बुढ़िया का दामाद होगा, सॉरी बुढ़िया का बेटा होगा और राजा का दामाद होगा, और ऑप्शन सी में होगा बोथ, तो बोथ हो जाएगा। बुढ़िया का बेटा था और राजा का दामाद भी था क्योंकि वो राजकुमारी से शादी किया हुआ था। लास्ट क्वेश्चन है 30 नंबर, धनेक धधइनि कैसन लोक कथा है? किस प्रकार की ये लोक कथा है? तो उपदेशात्मक लोक कथा है, ठीक है। ज़्यादा धन भी आ जाने से ना लोगों को घमंड नहीं करना चाहिए, और घमंड अधिक दिन चलता भी नहीं है, तो सेम चीज़ यहाँ पर हुई है। तो ये थी ये हम लोग की सेकंड लोक कथा है, दूसरा नंबर लोक कथा है। इससे पहले saat Bhai ek bahin किए थे, अभी हम लोग धनेक धधइनि किए थे। आगे भी लोक कथा को, लोक कथा के जितने भी important MCQs बन सकते हैं ना, सारे MCQs को यहाँ पर हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। और हाँ, जिसने भी धनेक धधइनि लोक कथा को नहीं पढ़ा है ना, आप लोग यूट्यूब में एक बार ज़रूर से सर्च कर लेना। और अगर आप चाहते हैं इस लोक कथा की पीडीएफ तो आप मुझे कमेंट करके बता देना, ठीक है, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी।